जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि हमारी भारतीय टीम ने टी सीरीज के तीसरे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया से बहुत बुरी तरह से हार गई है, जिससे हमारी भारतीय टीम को टी सीरीज को जीतने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने टी सीरीज के तीसरे मुकाबले में भारत को बहुत बुरी तरह से हरा दिया है, जिससे भारतीय कप्तान ने अपने प्लेइंग इलेवन में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है, क्योंकि दोस्तों टी सीरीज के पांच मुकाबलों में से हमारी भारतीय टीम ने दो मुकाबले जीत चुकी है, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया ने भी एक मुकाबला जीत लिया है। यूं कहे तो हमारी भारतीय टीम एक मुकाबला और जीतकर सीरीज को अपने नाम करना चाहती है, इसलिए SuryakumarYadav ने टी सीरीज के अगले मुकाबले को जीतने के लिए अपने प्लेइंग इलेवन में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है और अपने प्लेइंग इलेवन में दो ऐसे खतरनाक भूखे शेरों को शामिल किया है, जिनको प्लेइंग इलेवन में शामिल हो जाने से हमारी भारतीय टीम काफी ज्यादा मजबूत हो गई है। जी हाँ दोस्तों, कप्तान SuryakumarYadav ने अपने प्लेइंग इलेवन में ऐसे ऐसे भूखे शेरों को शामिल किया है जो कि ऑस्ट्रेलिया के टीम को बुरी तरह से कुचल कर रख देंगे और टी सीरीज को अपने नाम कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरह से टी सीरीज के तीसरे मुकाबले में भारतीय टीम को हराया है, ऐसा लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया भी अपने फुल फॉर्म में आ गई है। इसलिए भारतीय कप्तान SuryakumarYadav ने अपने प्लेइंग इलेवन में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है, जिसको देखकर ऑस्ट्रेलिया के कप्तान मैथ्यू वेड ही नहीं बल्कि ग्लेन मैक्सवेल के साथ उनकी पूरी टीम भी अभी से थर थर कांप रही है। जी हाँ दोस्तों, टी सीरीज के तीसरे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया से बुरी तरह हारने के बाद अब टी सीरीज के चौथे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को बुरी तरह से हराकर सीरीज को अपने नाम करने के लिए भारतीय कप्तान SuryakumarYadav ने अपने प्लेइंग इलेवन में किन किन खतरनाक ग्यारह खिलाड़ियों को शामिल किया है और क्या रहने वाली है भारतीय टीम की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी सीरीज के चौथे मुकाबले में फाइनल प्लेइंग इलेवन, बताएंगे आप सभी को पूरी खबर। और साथ में यह भी बताएंगे कि टी सीरीज का यह चौथा मुकाबला कब और किस पिच पर खेला जाएगा। इसलिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि आज की यह वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए दोस्तों आज के इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, क्या हमारी भारतीय टीम टी सीरीज के चौथे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को हराकर सीरीज को अपने नाम कर पाएगी कि नहीं? आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और प्लीज अगर आप सभी इस चैनल पर नए हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाएं। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप सभी को दिल की गहराई से धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों आज के इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को बताते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी सीरीज का यह चौथा मुकाबला एक अगस्त को रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा और इस मुकाबले को आप सभी लोग भारतीय समयानुसार शाम सात बजे से देख सकते हैं। अगर हम दोस्तों मैच की बात करें तो टी सीरीज के तीसरे मुकाबले में जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने बल्लेबाजी की है, उनको देखकर ऐसा लग रहा है कि सीरीज को जीतना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों तीसरे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को 12 गेंदों में तिरालीस रन चाहिए था और ऑस्ट्रेलिया के खतरनाक ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने ऐसी ताबड़तोड़ पारी खेली कि उन्होंने 12 गेंदों में 45 रन बना दिए थे और भारत के मुंह से जीत को छीनकर अपने नाम कर लिए थे। इसलिए भारतीय कप्तान SuryakumarYadav ने अपने प्लेइंग 11 में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है। अगर दोस्तों हम भारतीय टीम के प्लेइंग 11 की बात करें तो सबसे पहले ओपनिंग बैटल में यशस्वी जायसवाल के साथ ऋतुराज गायकवाड़ मैदान पर आएंगे, क्योंकि दोस्तों ये दोनों खिलाड़ी खतरनाक फॉर्म में चल रहे हैं और यशस्वी जायसवाल मैदान पर आते ही ताबड़तोड़ पारी खेलना शुरू कर देते हैं और इन्होंने T20 के पहले मुकाबले में 21 रनों की पारी खेली थी, तो वहीं दूसरे मुकाबले में बावन रनों की पारी खेली थी। हालांकि तीसरे मुकाबले में इनका बल्ला नहीं चल पाया था। तो वहीं दूसरी तरफ ऋतुराज गायकवाड़ खतरनाक फॉर्म से गुजर रहे हैं और इन्होंने T20 सीरीज के तीसरे मुकाबले में ऐसी आतिशी पारी खेली थी कि ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों की परखच्चे उड़ा दिए थे और इन्होंने मात्र सत्तावन गेंदों में एक सौ तेईस रनों की नाबाद पारी खेली थी, जिसमें इन्होंने तेरह चौके तो सात गगनचुंबी छक्के लगाए थे। तो वहीं दूसरे मुकाबले में भी अट्ठावन रनों की पारी खेली थी। इसलिए दोस्तों ओपनिंग बैटल में भारतीय टीम की अच्छी शुरुआत देने के लिए यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ मैदान पर आएंगे। तो वहीं अगर हम मिडिल ऑर्डर की बात करें तो नंबर तीन पर खतरनाक बल्लेबाज ishankishan खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि मैदान पर आते ही ताबड़तोड़ पारी खेलना जानते हैं और इन्होंने T20 के पहले मुकाबले में अट्ठावन रनों की पारी खेली थी, तो वहीं दूसरे मुकाबले में बावन रनों की पारी खेली थी। हालांकि तीसरे मुकाबले में इनका बल्ला नहीं चला था और जीरो पर आउट होकर पवेलियन लौट गए थे, लेकिन फिर भी नंबर तीन पर ishankishan खेलते हुए नजर आएंगे। तो वहीं नंबर चार पर भारतीय कप्तान SuryakumarYadav खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि मैदान पर आते ही तहलका मचा देते हैं और हर गेंद को बाउंड्री के बाहर भेजने लगते हैं। इन्होंने दोस्तों T20 के पहले मुकाबले में ताबड़तोड़ अस्सी रनों की पारी खेली थी, तो वहीं तीसरे मुकाबले में खतरनाक उनतालीस रनों की पारी खेली थी। इसलिए नंबर चार पर भारतीय कप्तान SuryakumarYadav ही मैदान पर आएंगे। फिर नंबर चार पर भारतीय उभरता हुआ सितारा रिंकू सिंह मैदान पर नजर आएंगे। दोस्तों इन्होंने T20 के पहले मुकाबले में खतरनाक पारी खेली थी और आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर भारतीय टीम को मैच में जीत दिलाई थी। तो वहीं दूसरे मुकाबले में ताबड़तोड़ नौ गेंदों में इकतीस रनों की पारी खेली थी, इसलिए नंबर पांच पर रिंकू सिंह ही खेलते हुए नजर आएंगे। और नंबर छह की बात करें तो नंबर छह पर तिलक वर्मा प्लेइंग 11 का हिस्सा है, क्योंकि दोस्तों ये भी खतरनाक फॉर्म से गुजर रहे हैं और हर मैच में अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। फिर नंबर सात के लिए कप्तान SuryakumarYadav ने अपने प्लेइंग 11 में बहुत बड़ा बदलाव करते हुए अक्षर पटेल की जगह शिवम दुबे को शामिल किया है, क्योंकि दोस्तों T20 सीरीज के अब तक खेले गए तीनों मुकाबले में अक्षर पटेल कुछ खास नहीं कर पाए हैं, इसलिए कप्तान SuryakumarYadav ने अक्षर पटेल की जगह शिवम दुबे को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। फिर नंबर 8 की बात करें तो नंबर 8 पर भारतीय खतरनाक स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि हर मैच में अच्छा कर रहे हैं और भारतीय टीम को विकेट लेकर दे रहे हैं, इसलिए नंबर 8 पर रवि बिश्नोई ही गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तो वहीं नंबर 9 पर SuryakumarYadav बहुत बड़ा बदलाव करते हुए प्रसिद्ध कृष्णा की जगह जितेश शर्मा को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है, क्योंकि दोस्तों प्रसिद्ध कृष्णा अब तक खेले गए तीनों मैचों में कुछ खास नहीं कर पाए हैं, इसलिए प्रसिद्ध कृष्णा की जगह SuryakumarYadav ने जितेश शर्मा को अपने प्लेइंग 11 में शामिल किया है। फिर नंबर 10 और नंबर 11 पर भारतीय तेज खतरनाक गेंदबाज अर्शदीप सिंह और आवेश खान गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों ये रही भारतीय टीम की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 सीरीज के चौथे मुकाबले में प्लेइंग 11।